क्याल की 2989 AD ट्रेलर साउट स्टार प्रभास फिल्म सालार को लेकर सुर्खियों में चाय हुए हैं इसकी स्टोरी ने फैंस को जबर्दस्त इंप्रेस किया है आदि पुरुष की फ्लॉप के बाद प्रभास ने सालार के रूप में हिट डिलीवकर बॉक्स ओफिस पर एक बार फिर जल्वा कायम किया है बही अब प्रभास के फैंस को उनकी अगली पैन इंडिया फिल्म कल की 2898 AD का इंतजार है इस मूवी में पहली बार प्रभास को दीपिका पादुकोन के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर करते देखा जाएगा कल की 2898 AD के कुछ पोस्टर्स सामने आ चुके हैं और अब इस बात से परदा उच चुका है कि फिल्म का ट्रेलर कब रिलीज होगा डायरेक्टर अश्विन नाग के डायरेक्शन में बनकर तयार होने वाली कल की 2898 AD प्रभास की बिग बजट फिल्मों में से एक है इस मूवी के पोस्टर्स और स्टार कास्ट को लेकर एक समा पहले से बंद चुका है अब फैंस की नजर ट्रेलर पर है जो कब रिलीज होगा इसका खुलासा अश्विन नाग ने आई आईटी बॉम्बे में हुए प्रोग्राम में किया है शुक्रवा को यहां एक इवेंट के दौरान उन्होंने बताया कि कल की 2989 AD का ट्रेलर 93 दिनों के बाद रिलीज किया जाएगा इसका मतलब है कि ट्रेलर मार्चेक एंडिया अप्रेल की शुरुआत में देखने को मिल सकता है बता दे की दीपिका के अलावा यह प्रभास का मैक स्टार अमिताब बच्चन के साथ भी पहला प्रोजेक्ट है इसके अलावा फिल्म में और भी नामी लोगों का अभिने देखने को मिलने वाला है फिल्म की स्टार कास्ट में कमल हासन और दिशापाटनी का नाम भी शामिल है अश्विन नाग ने कहा कि इन सभी एक्टर्ज में सिनिमा के लिए धेर सारा प्यार है दावा किया जा रहा है कि कल की एक ऐसी फिल्म होगी जो फैंस को गजब का सिनिमाटिक एक्सपीरियंस देगी